तो दोस्तों Ipl 2024 के लिए कई टीमें ऐसी हैं जो अपने नए हेड कोच का ऑफिशियली अनाउंसमेंट कर दिया है। तो वहीं अब कोलकाता नाइट राइडर्स के हवाले से भी एक बड़ा अपडेट निकल कर सामने आ रहा है। तो ऐसे में कोलकाता नाइट राइडर्स का नया हेड कोच कौन बनने वाला है, किसे कोलकाता नाइट राइडर्स अपना अगला नया हेड कोच बनाने वाली है? तो ये टीम नीतीश राणा को हटाकर एक नए कप्तान की घोषणा करेगी। तो कौन सा वो प्लेयर रहेगा जो Ipl 2024 में कोलकाता नाइट राइडर्स की कप्तानी करने वाला है, मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों Ipl से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आइए चलो जो है वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जैसा कि Royal Challengers Bangalore, Sunrisers Hyderabad, Lucknow Super Giants IPL 2024 के लिए अपने नए हेड कोच की घोषणा ऑफिशियली कर दी है। तो अब कोलकाता नाइट राइडर्स जिनके हेड कोच Ipl 2023 में चंद्रकांत पंडित थे, लेकिन Ipl 2023 में कोलकाता नाइट राइडर्स का प्रदर्शन उतना ज्यादा बेहतरीन नहीं रहा था और ये टीम प्लेऑफ से बाहर हो गई थी। तो ऐसे में कोलकाता नाइट राइडर्स जो है चंद्रकांत पंडित को बाहर करके Ipl 2024 के लिए नए हेड कोच की घोषणा कर सकती है। और कोलकाता नाइट राइडर्स के अगले नए हेड कोच संजय बंगार या फिर रवि शास्त्री हो सकते हैं। संजय बंगार या फिर रवि शास्त्री को कोलकाता नाइट राइडर्स अपनी टीम का अगला नया हेड कोच बना सकती है। बात करते हैं मेंटोर की, तो कोलकाता नाइट राइडर्स ने गौतम गंभीर को मेंटोर के लिए अप्रोच किया है। तो अगर ये अप्रोच गौतम गंभीर एक्सेप्ट करते हैं तो Ipl 2024 में as a mentor Gautam Gambhir Kolkata Knight Riders की टीम में नजर आ सकते हैं। तो अगर कप्तान की बात करें तो जैसा Ipl 2023 में कप्तानी नीतीश राणा ने की थी, जब श्रेयस अय्यर चोटिल हो गए थे और चोटिल होने के चलते Ipl 2023 के कंप्लीट सीजन से वो बाहर हो गए थे, तब नीतीश राणा को कोलकाता नाइट राइडर्स का कप्तान बनाया गया था। लेकिन Ipl 2024 में श्रेयस अय्यर की वापसी होगी और श्रेयस अय्यर को कोलकाता नाइट राइडर्स का कप्तान Ipl 2024 में बनाया जाने वाला है, ये पूरी तरह से कंफर्म। श्रेयस अय्यर के अलावा बैकअप कप्तान की तलाश में कोलकाता नाइट राइडर्स Ipl 2024 के ऑक्शन में रहने वाली है और Ipl 2024 के ऑक्शन में ये टीम केएल राहुल और स्टीव स्मिथ को टारगेट करके अपने स्क्वाड में शामिल कर सकती है। केएल राहुल और स्टीव स्मिथ को Ipl में काफी ज्यादा एक्सपीरियंस भी है और ये कई टीमों के लिए Ipl में कप्तानी भी कर चुके हैं, तो काफी बेहतरीन इस टीम के लिए ऑप्शन बन सकते हैं। दोस्तों आपको क्या लगता है कोलकाता नाइट राइडर्स को किसे नया हेड कोच बनाना चाहिए और आप किसे कप्तान Ipl 2024 में कोलकाता नाइट को देखना चाहते हैं, comment करके जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.